Pointing Devices Objectives Pointing Devices का lesson करने के बाद आप जान सकेंगे कि Computer Mouse क्या है, इसके मुख्तिलिफ functions क्या है और इसकी इलावा चंद और Pointing Devices कौन सी हैं? Mouse इस वाक्त आप screen पर जो device देख रही हैं हम उसे Mouse कहते हैं ये एक ऐसी device है, जिसकी मदद से हम Computer Screen पर किसी चीज़ की बाआसानी निशान दही कर सकते हैं बजाहिर ये एक चोटी सी device है, लेकिन है बड़े काम की बाजार में मुख्तलिफ किसम के Mouse मौजूद हैं जिन में से कुछ इस वक्त आप screen पर देख रहे हैं ये सब देखने में मुख्तलिफ जरूर हैं मगर ये काम एक ही जैसा करते हैं हम इन में से एक को तफसील से देखेंगे ये एक आम Mouse है, हो सकता है कि आपका Mouse इस Mouse से मुख्तलिफ हो जरा गोर से इसको देखिए, इस पर दो बटन लगे हुए हैं दाइम बटन को Right Mouse बटन और बाइम बटन को Left Mouse बटन कहते हैं सबसे पहले हम देखते हैं कि माउस को इस्तमाल करने के लिए इसे कैसे पकड़ा जाता है आप देख रहे हैं कि माउस को Mouse Pad पर रखा हुआ है देखिए कि माउस को पकड़ने के लिए हाथ की हतेली को इसके उपर रखा जा रहा है और हाथ की उंगलियों से इसे Griff में लिया जा रहा है ये बात नोट करें कि पहली उंगली को माउस के Left बटन पर रखा गया है माउस है और दूसरे हिस्से में तीर का निशान अब हम माउस को Pad पर घसीट रही है क्या आपने बाइंचानिब स्क्रीन पर कोई तबदिली महसूस की या आपको कुछ हिलता हुआ दिखाई दिया जी हाँ, आप माउस को जिस संप में हिलाते हैं तो स्क्रीन पर एक छोटा सा तीर का निशान भी बिलकुल उसी संप में हिलता है इस तीर के निशान को माउस पॉइंटर, एरो या माउस करसर कहते हैं अब हम माउस को दाइन जानिब घसीट रही हैं और जैसा कि आप देख रही हैं, कि तीर का निशान भी उसी संत में जा रहा है. हमने माउस को इस्तमाल करना तो सीख लिया. अब हम माउस के बटन्स का इस्तमाल सीखते हैं. माउस के बटन दो तरीकों से इस्तमाल किये जाते हैं. पहले तरीखे में हम माउस के किसी भी बटन को एक मरतबा दबाते है इसको Single Click या Click करना कहते हैं क्योंकि जब माउस का बटन दबाया जाता है तो Click की आवाज आती है इसी तरह अगर हम माउस के किसी बटन को एक सेकंड में दो बार दबाएं तो इसको Double Clicking कहते हैं Double clicking करते हुए इस बात का खास खयाल रखें कि ये एक सेकंड के अंदर किया जाए, जैसा कि आप देख रहे हैं. आप देख रहे हैं कि हमने ये क्लिक किया और अब दोबारा क्लिक किया. ये double clicking हरकिस नहीं है, बलके दो single clicks हैं. इसी तरह माउस का दाया बटन भी इस्तिमाल होता है. माउस के दाया बटन को एक मरतबा दबाने की अमल को right clicking कहती हैं, जिससे screen पर कुछ और information नजर आती है, जैसे कि आप देख रहे हैं. इसकी detail हम अगले lesson में देखेंगे. dragging. आईए. अब हम माउस का एक और इस्तमाल देखते हैं. हम माउस की मदद से computer की screen पर एक चीज़ को घसीट कर या drag करके दूसरी जगा पर ले जा सकते हैं. इस अमल को dragging कहते हैं. इस वक्त आपको screen के दो हिससे नजर आ रहे हैं. दाएं जानिब आपको माउस नजर आ रहा है. और बाएं जानिब आपको एक किताब नजर आ रही है. जिसे हम घसीट कर या drag करके उसके करीब पड़ी मेस पर रखेंगे. सबसे पहले हम arrow को किताब के ऊपर लेकर आएं हैं. अब आप screen के दाएं तरफ देखिए. यहाँ पर हमने mouse का बाया, यानि left बटन दबाया है. अब हम mouse pointer को मेस की तरफ घसी कर ले जा रही हैं. देखिए, mouse का बटन अब भी pressed है, यानि दबा हुआ है. अब किताब मेस के ऊपर आ चुकी है. अब mouse का बटन हमने छोड़ दिया है, ताके किताब मेस पर रही. इस तरह आपने देखा, कि हमने mouse की मदद से किताब को ड्रैग करके, यानि घसीट कर मेस पर रखा है. यह अमल, ड्रैगिंग कहलाता है. Other Pointing Devices Pointing Devices हर वो डिवाइस हैं, जिसके मदद से हम computer की screen पर किसी चीज़ के निशान दिही करते हैं. चुँके mouse के मदद से हम screen पर मुक्तलिफ चीज़ों की निशान दिही करते हैं, इसलिए हम इनको Pointing Devices कहते हैं. मगर mouse दुनिया की वाहिद Pointing Devices नहीं है. इसके अलावा और भी Pointing Devices मौजूद हैं, जैसे के trackball और trackpad. ये एक trackpad है, जो इस वक्त screen पर नज़र आ रहा है. ये एक छोटी सी screen जैसा होता है. ये trackpad बहुत नाजुक सता से बनाया जाता है. जैसे के आप देख रहे हैं, जिस पर हाथ की उंगली रखकर दाएं, बाएं या उपर नीजे हिलाए जाए, तो computer की screen पर तीर का निशान उसी संप में चलता है. ट्रैक बॉल, ये एक ट्रैक बॉल है. ये भी एक pointing device है. मगर देखा जाये तो सिर्फ एक बॉल है, जिसे हाथ की मदद से घुमाया जाता है. देखिए, इसको घुमाने से computer की screen पर arrow उसी संप में चलता है, जिस संप में हम इसे घुमाते हैं. Summary Module 1 के इस हिस्से में हमने mouse और दूस्ची pointing devices के बारे में देखा. इसके साथ साथ हमने mouse के जरिए clicking, double clicking, right clicking और dragging के तरीके भी सीखे और उनकी exercise की. हमने इस हिस्से में ये भी देखा कि mouse को किसी pad पर घसीटने से screen पर एक तीर का निशान जिसे pointer कहा जाता है, उसी संप में चलता है. ये तीर का निशान screen पर किसी चीज़ की निशान दही करने के काम आता है. mouse के अलावा हमने track pad और track ball के बारे में भी मालूमात हासिल की. ये भी pointing device है लेकिन mouse से थोड़ा मुक्तलिफ है.